हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। दोस्तों O R O P two दो हज़ार उन्नीस से Arrear पेंशन पेमेंट पे SUPREME COURT से बड़ी खबर आ रही है। दोस्तों, SUPREME COURT की तरफ से एक बहुत बड़ी खबर आ रही है, जिसमें कि जो 2019 से Arrear पेमेंट की पेंशन होनी थी उसके ऊपर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी SUPREME COURT में एक बार दोबारा से याचिका दायर की है। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे क्या उस याचिका में लिखा गया है और किस तरीके से जो अब जो Arrear की पेमेंट थी, जो कि 1 जुलाई 2019 से अभी तक का Arrear मिलना था, उस पर क्या लेटेस्ट अपडेट है। चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में। दोस्तों, अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आने वाले हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों, देख सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ऑनरेबल कोर्ट में एक बार फिर से जो है याचिका दायर की है। It is most respectfully prayed that this honorable court may graciously be pleased to, और फर्स्ट पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों, जो कि सबकी उम्मीद थी कि अब मिल जाएगा, उसके ऊपर गवर्नमेंट ने देखो क्या मांगा है, ग्रांट फर्दर 3 मंथ्स टाइम, और वो बियॉन्ड फाइव फिफ्टीन सिक्स, जो टाइम अभी 15/6 को ख़त्म हुआ था, उसके आगे और 3 महीने का टाइम मांगा है। और उसके आगे 3 महीने के टाइम का मतलब ये है कि आप ये सीधे 9वें महीने यानी कि अक्टूबर तक जाने का उम्मीद है, सितंबर 15 या अक्टूबर तक। आप देख सकते हैं grant further 3 months time beyond 15/6/2022 to implement the judgement, जो भी 16/3/2022 को दिया गया था, उसमें जो है 3 महीने और एक्स्ट्रा मांगे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे in the interest of justice and pass any other orders. इसके अलावा ये भी कहा गया कि कोई और ऑर्डर है एज दिस ऑनरेबल कोर्ट में डीम फिट एंड अप्रोप्रिएट। एक तो ये 3 महीने का टाइम है, अगर कोई और ऑर्डर है इसके बेस पे अगर कुछ जो भी कोर्ट इसको जो है सही मानता है वो किया जाना चाहिए। दोस्तों देख सकते हैं अब जो जून में सब लोग वेट कर रहे थे, लग नहीं रहा कि ये जून में मिलेगा। जो OROP की जो पेंशन पेमेंट और Arrear है वो गवर्नमेंट ने आप देख सकते हैं यहाँ पे याचिका दायर की है, और इस याचिका के थ्रू जो है अब 3 महीने के बियॉन्ड जो है और 3 महीने मांगा गया है, और उसके बाद से जो है इसका पेमेंट शुरू हुआ। तो पेमेंट मिलेगी, इसमें कहीं पे भी नहीं लिखा कि पेमेंट नहीं मिलेगी, लेकिन जस्ट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया थोड़ा सा और टाइम चाहती है इन सबको इम्प्लीमेंट करने के लिए। दोस्तों ये था आज का important update one rank one pension, जो कि 2019 से Arrear और वो मिलना था। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.